हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों आज हम बात करेंगे scalar and vector Quantity के बारे में। scalar Quantity क्या होती है? जो भी फंडामेंटल क्वांटिटी हो या कोई भी क्वांटिटी हो बच्चों, ठीक है, जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा वो हमारी जो होगी वो scalar Quantity होगी और उसके पास डायरेक्शन ना हो, ठीक है। ऐसी क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन ना हो उसे हम scalar Quantity के समझेंगे। और क्या होता है scalar Quantity क्या फॉलो करता है? अर्थमेटिक रूल ऑफ एडिशन, ठीक है। एडिशन जो हमारा होगा या सब्ट्रैक्शन होगा, ये सारे अर्थमेटिक रूल को फॉलो करेगा। अर्थमेटिक रूल क्या होता है बच्चों? जैसे आप मैथ्स पढ़ते हैं, मीन्स टू प्लस टू क्या होता है? फोर होता है, और फोर माइनस टू कितना होता है? टू होता है। तो ये हमारा बेसिक अर्थमेटिक रूल है, इसको ये scalar Quantity फॉलो करती है। देखते हैं कैसे। अब देखिए आपके पास मास है तो बताना है आपको कि आपके पास जो मास है बच्चों ये scalar है या vector. तो कैसे समझेंगे? देखिए एक आपके पास कोई चीज, कोई भी सब्सटेंस है जिसका मास मान लेते हैं एम है, ठीक है। अब मास के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि ये मास एम ही रहता है और कभी ये चेंज नहीं होता है। मीन्स अगर यहाँ पे मास आपके दिए एम है और यहाँ पे एक मास और है जिसकी वैल्यू है टू एम, तो क्या ये फॉलो कर रहा है अर्थमेटिक रूल को? एम प्लस टू एम कितना हो जाएगा? क्या ये थ्री एम के इक्वल होगा? जी हाँ, ठीक है। तो इसका मतलब ये कैसा क्वांटिटी हुआ? scalar Quantity हुआ। मास में आपको कोई डायरेक्शन की जरूरत नहीं है कि ये किधर है, नॉर्थ है, ईस्ट है, वेस्ट है, साउथ है, किधर है, कोई जरूरत नहीं है मास में, ठीक है। फिर बात आती है बच्चों डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस देखिए बच्चों वो होता है इनिशियल पॉइंट से आप जहां जहां भी ट्रेवल कर रहे हैं, जैसे भी ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है, कैसे भी ट्रेवल कर रहे हैं आप, और इस डिस्टेंस की टोटल लेंथ को मेजर कर लिया जाए। ऐसे आप गए, आपने यहाँ से ऐसे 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 गए, इस टोटल डिस्टेंस को, इस टोटल लेंथ को मेजर करके लिख दिया जाए। मान लेते हैं कि ऐसे ऐसे आप यहाँ तक आए तो आप फाइव किलोमीटर आ गए और इस रिटर्निंग में आपको फोर किलोमीटर चलना पड़ा, तो टोटल डिस्टेंस आप कितना कवर कर गए? फाइव प्लस फोर, तो ये हो जाएगा फाइव प्लस फोर, इसका मतलब हो गया आप नाइन किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर लिए। तो बच्चों ये बताइए इसमें डायरेक्शन की जरूरत थी क्या? नहीं। देखिए हम लोग लेफ्ट राइट अप डाउन है ना, किसी भी डायरेक्शन में आप नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ किधर भी किधर भी मोशन करेंगे आप, तो जो डिस्टेंस होगी वो टोटल पाथ लेंथ हो जाएगी, ठीक है। तो डिस्टेंस आपका हो जाएगा scalar Quantity. ये डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? Vector होगा। कैसे अभी देखते हैं। फिर बात आती है बच्चों टाइम। टाइम क्या है? ये भी scalar है। क्यों?
मान लेते हैं कि अभी आपके बज रहे हैं दो बज रहे हैं, ठीक है। आपसे कहा गया एक घंटे के बाद आफ्टर वन आवर कितना बजेगा बच्चों, थ्री आवर, थ्री बजेगा, ठीक है। टू के बाद एक घंटे के बाद तीन ही बजेगा, ठीक है। तो ये ड्यूरेशन क्या किसी डायरेक्शन पे डिपेंड करेगी? नहीं करेगी। दो बजने में क्या कोई डायरेक्शन की जरूरत है? तीन बजने में कोई डायरेक्शन की जरूरत है? कभी नहीं। या इस ड्यूरेशन इंटरवल में कोई जरूरत नहीं है। फिर बात आती है बच्चों स्पीड। स्पीड क्या होता है? Distance travelled per unit time, ठीक है। मीन्स आप दो मीटर मूव कर गए एक सेकंड में, ठीक है, तो आपकी स्पीड कहेंगे दो मीटर पर सेकंड है। एक सेकंड में दो मीटर, तो दो सेकंड में चार मीटर, ठीक है, दो सेकंड में चार मीटर। अब आपको ये बताना है कि क्या ये जो आपकी स्पीड है ये बच्चों डायरेक्शन पे डिपेंड कर रही है या नहीं, ठीक है। तो जो स्पीड होता है बच्चों वो डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करता है, ये सिर्फ बताता है आपका मैग्नीट्यूड, जो आपका मोशन हो रहा है, जो आपका मोशन हो रहा है वो कितनी तेजी से हो रहा है उसका मैग्नीट्यूड सिर्फ बताता है, ठीक है। स्पीड अगर आपसे कोई दिया, दिया है तो उससे हम सिर्फ समझेंगे कि मैग्नीट्यूड गिवन है, डायरेक्शन नहीं गिवन है कि इधर जा रहा है कि इधर जा रहा है या किधर जा रहा है, ये नहीं गिवन होता है। इसका मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड, मीन्स स्पीड दिया है टू किलोमीटर पर आवर, तो टू किलोमीटर कोई चीज मोशन में है वो टू किलोमीटर चल रहा है एक घंटे में, ये टू आपका जो बताया वो मैग्नीट्यूड बताया बच्चों, पर डायरेक्शन यहाँ पे नहीं गिवन है, तो ये हो गया आपका scalar Quantity, ठीक है। एरिया, एरिया क्या होता है बच्चों? एरिया आपका टू डी प्लेन में कोई जो जगह ऑक्यूपाई करे, मान लेते हैं एक रेक्टेंगल है, तो ये जितना स्पेस ऑक्यूपाई किया है इसी को हम लोग एरिया समझते हैं, ठीक है। तो ये बताइए ये एरिया इतना बड़ा रेक्टेंगल अगर आप जमीन पे रखते हैं या किसी दीवार पे रखते हैं या छत पे रखते हैं तो क्या एरिया अलग-अलग आएगा? नहीं। और इतना एरिया और इतना एरिया अगर आप लोग जोड़ेंगे, मान लेते हैं ये टू मीटर स्क्वायर एरिया है, ये थ्री मीटर स्क्वायर एरिया है, तो क्या इनको जोड़ने पे आपको फाइव मीटर स्क्वायर एरिया आ रहा है? हाँ आता है। तो इसका मतलब ये क्या हुआ बच्चों, scalar Quantity है, ठीक है। ये सिंपल अलजेब्रा को फॉलो कर रहा है एडिशन में। और ऐसे भी आप देख सकते हैं कि एरिया डायरेक्टली ऐसे ऐड हो जा रहा है और इसमें डायरेक्शन की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। किस तरफ है एरिया उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एरिया बस उतना स्पेस है और वो स्पेस किधर है उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जितना एरिया है उसका मैग्नीट्यूड जो है वो टू मीटर स्क्वायर और थ्री मीटर स्क्वायर है। अब ये एरिया रेक्टेंगल में है या सर्कल में है या ट्रायंगल में है, किसी में भी हो सकता है, तो उससे आपको कोई मतलब नहीं है कि ये कैसा है। फिर बात आती है बच्चों वॉल्यूम की। अब वॉल्यूम की बात कर लें तो ये भी scalar Quantity है। कैसे, देखिए आपके पास एक बॉटल है, उस बॉटल में एक लीटर पानी है, ठीक है। दूसरा बॉटल है जिसमें दो लीटर पानी है, ठीक है। अब क्या ये जो पानी है बच्चों या कोई भी लिक्विड है, इनको ऐड करके एक बड़े बर्तन में रखिए तो देखिए क्या हो रहा है, ये आपका कितना लीटर मिलेगा, थ्री लीटर मिल जाएगा, ठीक है। सिंपल ऐड हो गया, ठीक है। पहली चीज़ तो ऐड करके हमने देख लिया। दूसरी चीज़ ऐसे देखिए कि ये जो अमाउंट था वाटर का या लिक्विड का, क्या ये किसी डायरेक्शन पे डिपेंड कर रहा है? मींस पानी ऊपर से नीचे की तरफ है, नीचे से ऊपर की तरफ है, लेफ्ट से राइट है, राइट से लेफ्ट है, कोई मतलब नहीं है इससे, ठीक है। बस एक कंटेनर में लिक्विड है कुछ, या एयर है या कुछ भी है, ठीक है। वॉल्यूम का मतलब यही होता है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है। तो कोई भी शेप हो उसमें जो जगह घेरता है वही वॉल्यूम होता है, और वो इंडिपेंडेंट है आपके डायरेक्शन के। तो वॉल्यूम को भी हम लोग कैसी क्वांटिटी समझेंगे, scalar. फिर बात आती है बच्चों डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है? डेंसिटी होता है आपका मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है। मास देखिए कांस्टेंट है, मान लेते हैं ये एक हमारे पास एक ये ब्लॉक था, ये देखिए इसका मान लेते हैं मास एम था। अब इसकी डेंसिटी निकालनी है और इसका वॉल्यूम जो है वो वी है, ठीक है। मास इतना है, वॉल्यूम इतना है। तो क्या ये मास या वॉल्यूम दोनों में से देखिए मास और वॉल्यूम कैसी हैं, दोनों क्वांटिटी scalar हैं, ठीक है। अब मास अपॉन वॉल्यूम जो क्वांटिटी आ रहा है वो इसकी आ रही है डेंसिटी बच्चों, इस मटेरियल की आ रही है डेंसिटी कि एक पर यूनिट वॉल्यूम में, एक यूनिट वॉल्यूम में कितना मास है, ठीक है। तो ये एक ऐसा चीज हुआ, कांस्टेंट वैल्यू आएगी, ठीक है, और ये किसी डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करेगी, ठीक है। हर मैटर का एक अपना डेंसिटी होता है जो कि किसी डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं होता है, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि ये डेंसिटी हमारा कैसा हो जाएगा, scalar Quantity. फिर बात आती है टेम्परेचर। टेम्परेचर भी आपका scalar Quantity है, ठीक है। ऐसे और भी कई सारी क्वांटिटीज हैं बच्चों जो scalar हैं, ठीक है। हम सारा तो नहीं डिस्कस कर सकते हैं, पर जो है जो इंपॉर्टेंट है मैंने वो डिस्कस कर लिए हैं। टेम्परेचर ये कैसा है, ये भी scalar है। कैसे? अभी हमारे पास मान लेते हैं रूम का टेम्परेचर है 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो आपको ये बताना है क्या ये किसी डायरेक्शन पे डिपेंड कर रहा है, ये टेम्परेचर क्या नॉर्थ टू साउथ है या ईस्ट टू वेस्ट है या नॉर्थ टू ईस्ट है, कहीं पे भी है क्या? ऐसा कुछ नहीं पढ़ते हम लोग, ठीक है। तो इसमें डायरेक्शन का कोई रोल नहीं है बच्चों टेम्परेचर में, तो हम कहेंगे टेम्परेचर आपका क्या है, इंडिपेंडेंट ऑफ डायरेक्शन, ठीक है। और टेम्परेचर जो है इसलिए क्या हो जाएगा, scalar Quantity हो जाएगा।
अब बात करते हैं बच्चों vector Quantity. Vector Quantity क्या है? Vector Quantity ऐसी क्वांटिटी है जिसके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होगा, ठीक है, direction as well as magnitude. अब ये क्या होता है, फिर ये क्या फॉलो करता है? Vector Quantity follows vector law of addition. ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, vector law of addition क्या होता है इसको मैं डिटेल में बताऊंगा आपको अगली वीडियोज में। एक चीज और नोट करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, all vector quantities have direction, means जो भी vector Quantity है उसके पास डायरेक्शन मस्ट है, डायरेक्शन जरूरी है, डायरेक्शन होगा ही होगा। पर but all quantities that have direction are not vectors. अगर कोई क्वांटिटी ऐसी है जिसके पास डायरेक्शन है तो आप ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि ये vector होगा। क्यों? हो सकता है वो vector law of addition को ना फॉलो करे। अगर ये इसको फॉलो नहीं करता है तो उस क्वांटिटी को हम लोग vector नहीं समझेंगे। फॉर एग्जाम्पल करंट, बच्चों जो करंट है ये देखिए, इसमें डायरेक्शन तो होता है करंट में, लेकिन करंट कैसा क्वांटिटी हो जाएगा, vector नहीं होगा ये, ठीक है, करंट vector Quantity नहीं आता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये vector law of addition को नहीं फॉलो करता है। कैसे? देखिए, एक आपके पास ये वायर था, इससे मान लेते हैं 2 एम्पियर की करंट जा रही है, एक ये वायर आया, इससे भी 2 एम्पियर की करंट आ रही थी, तो यहाँ से कितना आता है बच्चों, अगर 2 और 2 यहाँ से आ रहा है तो यहाँ से आपका आएगा 4 एम्पियर। केसीएल इक्वेशन लगा के किरचॉफ करंट लॉ कि जितनी करंट आती है उतनी ही करंट जाती है। तो ये 2 और 2 आपका किस डायरेक्शन से आ रहा है इस पे बिल्कुल नहीं डिपेंड कर रहा है। देखिए मीन्स 2 ऐसे आ रहा है और ये जो ऊपर वाला 2 आ रहा था वो चाहे वैसे आए चाहे ऐसे आए, ठीक है, ये 2 एम्पियर, ये 2 एम्पियर, ये हमेशा इधर जो दूसरी तरफ जाएगा वो 4 एम्पियर ही होगा, ठीक है। तो ये डायरेक्शन तो है, इसमें डायरेक्शन है करंट में, देखिए ये करंट डिफाइंड है कि ये इस तरफ से इस तरफ ही जा रही है, मीन्स इसमें डायरेक्शन है, ठीक है। आप अगर डायरेक्शन पलट देंगे तो बच्चों ये मैग्नीट्यूड भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पे डायरेक्शन है लेकिन ये vector Quantity नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि करंट vector Quantity नहीं है। Vector law of addition देखते हैं क्या है। देखिए अगर आपके पास एक मैग्नीट्यूड है इधर बच्चों 4 का, ठीक है, और इसमें आप अगर ऐसे ही ऐड कर देते हैं एक 3 का, तो आप क्या कहेंगे, यहाँ से यहाँ की टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 प्लस 3 इक्वल टू 7। तो ये आपका हो गया बेसिक अर्थमेटिक रूल भी हो गया और vector में भी ये 7 आएगा। फिर देखते हैं ये 4 अगर ऐसे है और फिर 3 आपका इस डायरेक्शन में है, तो आप अगर scalar Quantity का ऐड करेंगे तो 4 प्लस 3 आप क्या कहेंगे, 7, ठीक है, ये scalar हो गया।
पर अगर vector की बात करेंगे बच्चों तो vector में इसकी वैल्यू सेवन नहीं होगी। क्या होगी देखते हैं। अगर आपके पास एक vector ऐसे है, एक vector ऐसे है, तो इसको ऐड करने के लिए इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट की जो डिस्टेंस होती है, ये आपकी जो डिस्टेंस आएगी, ये लेंथ आएगी जो बच्चों, यही हो जाएगा आपका इसका मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी ये डिपेंड करेगा कि हमारा इस vector और इस सेकंड vector के बीच की डायरेक्शन क्या है। फॉर एग्जांपल देखिए, आपके पास एक vector ऐसे जा रहा था, ठीक है, इसकी वैल्यू मान लेते हैं कि ए है, ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड ए है, और दूसरा vector बी है, ठीक है, ये दूसरा vector आपका बी है। Vector पे हम लोग ऐसे एरो भी दिखाते हैं, ठीक है। अब आपको बताना है इस ए और बी का जो रिजल्टेंट आएगा बच्चों, ठीक है, तो रिजल्टेंट को मान लेते हैं आर है, तो इस आर vector की वैल्यू क्या होगी देखते हैं। आर इक्वल्स टू होता है बच्चों, देखिए ए vector अगर आपका इसे एक्सटेंड कर दिया जाए तो ए से बी वाला vector जो दूसरा vector बना इस, इस ए से कितना एंगल बनाता है, तो ये अगर हम लोग मान लेते हैं कि ये थीटा है, ठीक है, अगर इसको मान लेते हैं कि थीटा है तो आपका जो आर vector की वैल्यू आती है बच्चों, आती है वो ए स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर सेकेंड vector का B square plus two A B cos theta, और इसको रूट में रख लेते हैं, ठीक है। इसको प्रूव भी कर देते हैं कैसे, देखिए आपके पास दो vector है, मान लेते हैं यही फोर और थ्री ले लेते हैं, ये फोर है और ये थ्री है। तो पाइथागोरस थ्योरम में आप लोगों ने पढ़ा रहा होगा ट्रायंगल में कि ये एक आपका, अगर आपका मान लिया ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, तो इस हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी आती थी बच्चों, base square plus perpendicular square, ये मान लेते हैं एच है, तो एच की वैल्यू क्या आएगी देखिए, h equals to P square means three का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर और उसका रूट लेते थे, तो हो जाएगा nine plus sixteen means twenty five का रूट हो जाएगा, तो आपका आ गया फाइव, ठीक है। तो एच की वैल्यू आई फाइव। अब इसको इस एडिशन से फॉलो करते हैं, देखते हैं। तो देखिए ये vector आपका ऐसे एक्सटेंड करिए तो यहाँ से ये जो एंगल बना थीटा इक्वल्स टू कितना हो गया नाइन्टी डिग्री। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है आपकी four square plus three square plus two into four into three, और कॉस नाइन्टी कितना होता है बच्चों, जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये भी आ जाएगा आपका रूट ट्वेंटी फाइव, जिसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव।
ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि दो vector को ऐड किया, एक फोर था एक थ्री था, तो वहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है सेवन, पर यहाँ vector में ऐड कर रहे हैं तो सेवन नहीं मिलेगा। यहाँ पे क्या मिल जाएगा, जब ये नाइन्टी डिग्री है तो फाइव मिल रहा है, ठीक है, स्ट्रेट है तो सेवन मिल रहा है, और किसी एंगल थीटा पे है तो मिलेगा हमारे पास four square plus three square plus two into four into three into cos theta, ठीक है, जितना एंगल यहाँ पे होगा। तो देखिए बच्चों, ए और बी मीन्स दोनों मैग्नीट्यूड के डायरेक्शन में जितना डिफरेंस आता जाएगा उसी हिसाब से टोटल मैग्नीट्यूड भी चेंज होता रहेगा। इसी को कहते हैं vector एडिशन। अब vector Quantity के एग्जांपल फोर्स। फोर्स scalar है कि vector, कैसे पता करें, देखते हैं। देखिए आप यहाँ पे ऐसे खड़े हैं, ठीक है, आप ऐसे खड़े हैं। अब अगर आपके मुंह की तरफ कोई फोर्स लगा हुआ है, कोई मुक्का मारा आपके मुंह पे लगा तो जोर से लगेगा, ठीक है, आपके मुंह पे लगा तो जोर से लगेगा बच्चों। और वही अगर यहां से मारा जाए और इस डायरेक्शन में मारा जाए तो क्या आपको चोट लगेगा? बिल्कुल नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि ये आपके ऊपर जा ही नहीं रहा, आपसे दूर जा रहा है। तो आपसे दूर जा रहा है तो आपको नहीं लग रहा है चोट, और आपकी तरफ आ रहा है तो आपको चोट लग रहा है, ठीक है। या आप दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं कि देखिए एक फोर्स इधर से लगाया हमने टू न्यूटन का, और इस ब्लॉक पे इधर से लगाया हमने टू न्यूटन का, तो ये ब्लॉक मूव करेगा क्या? ऐसे कहीं रखा हुआ है, मूव करेगा क्या? नहीं मूव करेगा। क्यों? क्योंकि जिधर से इधर से भी उतना फोर्स लग रहा है, इधर से भी दोनों तरफ इक्वल फोर्स लग रहे हैं और अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इसका मतलब ये रेस्ट में रहेगा। अब अगर हम लोग इस फोर्स को यहाँ से हटा दिया, ठीक है, इसको ऊपर से लगा दिया ऐसे, ठीक है, ऐसे लगा दिया, तो क्या ये बताओ ये मूव करेगा या नहीं करेगा? ठीक है, इस बार क्या होगा, ये मूव कर जाएगा। और किधर मूव करेगा बच्चों? इस तरफ, ठीक है। देखिए ये ऊपर से लगाएंगे तो नीचे तो आपका कोई सरफेस रखा है, जैसे अर्थ पे रखा है, तो नीचे तो जाएगा नहीं है, लेकिन इस तरफ से आप धक्का देंगे तो ये आगे की तरफ इस तरफ मूव कर जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ डायरेक्शन का रोल है, इस फोर्स की डायरेक्शन बदलते ही इस ब्लॉक का मूवमेंट चेंज हो गया। इसका मतलब हम लोग कहेंगे फोर्स क्या है आपका, vector Quantity. बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की। तो बच्चों बताया था कि आप कहीं पे ऐसे जा रहे हैं और ऐसे आ गए, ठीक है, ये हमने कहा था फाइव किलोमीटर गए और फोर किलोमीटर वापस आ गए, ठीक है, यहाँ पे आ गए आप और यहाँ पे थे। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड हमने पूछा था, तो डिस्टेंस कितना आया था, फाइव प्लस फोर नाइन आया था, नाइन किलोमीटर। लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या होता है बच्चों? डिस्प्लेसमेंट होता है आपका इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच की डिस्टेंस, ये होता है आपका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट।
इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट के बीच की डिस्टेंस। तो ये कितना आएगा, क्या नाइन आएगा? बिल्कुल नहीं। ये आपको कैसे पता करना पड़ेगा, ये आपको देखना होगा मेजर करके, ठीक है। इसको मेजर करके ही आप बता सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। एक दूसरा एग्जांपल देता हूं डिस्प्लेसमेंट के लिए। आप यहां से चले और ऐसे गोल गोल घूम के यहीं पे आ गए, तो डिस्टेंस क्या कहेंगे, इस सर्कल का, अगर ये सर्कल है तो इसका जो आउटर लेंथ है, मीन जिसे हम लोग पेरीमीटर के नाम से जानते हैं, तो डिस्टेंस हो जाएगा इसका, डिस्टेंस इसका हो जाएगा इक्वल टू पेरीमीटर, ठीक है। पर डिस्प्लेसमेंट मुझे बताइए बच्चों कितना हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा आपका जीरो। क्यों जीरो हो जाएगा? क्योंकि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट एक ही पॉइंट है, ठीक है। जहां से चले तो वहीं पे आ गए, तो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच की डिस्टेंस क्या हो गई, जीरो हो गई। तो देखिए यहाँ डायरेक्शन पे डिपेंडेंट है, ये डिस्प्लेसमेंट क्या है, डायरेक्शन पे डिपेंडेंट है, क्योंकि ये डायरेक्शन अगर फाइव इधर गया था और फोर लौट के आ गया तो हो गया इसका डिस्प्लेसमेंट बहुत कम हुआ, और अगर यही फाइव ऐसे गया होता और फोर उसी डायरेक्शन में गया होता तो हम लोग डिस्प्लेसमेंट क्या कहते हैं, इस पॉइंट से इस पॉइंट की डिस्टेंस तब क्या आती, नाइन आती, ठीक है, तब नाइन आती, तब ये हम लोग नाइन किलोमीटर कहते हैं, यही डिस्टेंस होगा और यही डिस्प्लेसमेंट भी होगा। पर डायरेक्शन यहाँ पे चेंज कर दिया तो डायरेक्शन चेंज होने से डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू भी चेंज होगी, इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट हमारा क्या है, vector Quantity है। ऐसे ही बच्चों होता है एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन देखिए होता है change in velocity upon time, delta V upon delta T, ठीक है। मींस आपकी वेलोसिटी कितनी चेंज हो रही है, ठीक है, पर यूनिट टाइम में, ये बताता है एक्सेलरेशन, ठीक है। तो वेलोसिटी में आप लोग डायरेक्शन भी हम लोग देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्शन भी होता है, तो इसलिए एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा आपका, एक्सेलरेशन हो जाएगा आपका vector Quantity, ठीक है। दूसरा एग्जांपल आप ये भी ले सकते हैं कि आप किसी लिफ्ट में खड़े हैं, ठीक है, और इसका एक्सेलरेशन चेंज किया जाता है, मींस अपवर्ड जाता है या डाउनवर्ड जाता है, तो आप अगर अपना यहाँ पे वजन करते हैं तो देखेंगे अलग-अलग मिलेगा, ठीक है। <clears throat> Linear momentum जो होता है P equals to M V, ये भी आपका क्या हो जाएगा, vector Quantity हो जाएगी बच्चों, कि किस तरफ फोर्स लग रहा है उस डायरेक्शन में, मींस मोमेंटम किस डायरेक्शन में है। जैसे एक बॉल आपकी m है, v velocity से गई, तो इसका मोमेंटम है पर किस डायरेक्शन में है, डायरेक्शन आपका ये है, ये डायरेक्शन डिफाइंड है, फिक्स्ड है, जिधर इसकी वेलोसिटी है उसी तरफ इसका डायरेक्शन भी होगा।
एंगुलर वेलोसिटी हो गई, इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया, ऐसे ही पोलराइजेशन, मोमेंटम, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे होती है वो भी उसकी फिक्स डायरेक्शन है। तो अगर डायरेक्शन आप चेंज करके आप यहाँ पे आप एक प्लेट लेके ऐसे बैठे हैं तो देखेंगे सारी लाइनें आपके इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी इससे गुजरेंगी, पर अगर वही प्लेट आप यहाँ लेके बैठ गए तो इससे एक भी फील्ड लाइन फील्ड नहीं जाएगी, ठीक है। तो ये सब एग्जाम्पल हैं आपके बच्चों vector Quantity के। Angular velocity, electric field, polarisation, light जो आती है आपको उसको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पोलराइज कर लेते हैं, वो हो गया मोमेंटम, ठीक है। तो scalar और vector क्वांटिटीज के कुछ एग्जांपल हैं। scalar में है mass, distance, time, speed, volume, density, pressure, work, energy, power, charge, temperature, scalar potential, specific heat, frequency and many more. और भी हैं इसके अलावा। और vector Quantity की बात करें तो displacement, velocity, acceleration, force, weight, momentum, angular momentum, impulse, electric field, magnetic field, current density, polygon vector and vector potential and many more. ऐसी आपके पास बहुत सारी क्वांटिटीज होंगी बच्चों, पर जो मेन क्वांटिटीज थी उसको हमने डिस्कस कर लिया और इसको आप नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.